भारतीय किसान संघ की विकासखंड स्तरीय बैठक रविवार के दिन बागली के चापड़ा में किसान संघ के प्रदेश उपाध्यक्ष रामप्रसाद सूर्या, जिला अध्यक्ष गोवर्धन पाटीदार की उपस्थिति में आयोजित की गई।
जिसमें हाट पिपलिया माइक्रो सिंचाई योजना को प्रशासनिक मंजूरी दिलाई जाने हेतु मांग को लेकर चर्चा की गई। किसान संघ के पदाधिकारियों के अनुसार हाट पिपलिया उपचुनाव में मध्यप्रदेश के मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान ने हाट पिपलिया सिंचाई योजना को सैद्धांतिक मंजूरी दी थी। इसमें उदयनगर, बागली, हाट पिपलिया एवं सतवास कन्नौद तहसील के कई गांवों को लाभ मिलना है, लेकिन शासन द्वारा इस योजना को प्रशासनिक मंजूरी नहीं दी जा रही है, जबकि डी पी आर बने एक वर्ष से अधिक हो गया है। भारतीय किसान संघ ने बताया कि सिंचाई योजना को जल्द से जल्द प्रशासनिक मंजूरी दिलाई जाए, नहीं तो आने वाले दिनों में पांच तहसील के किसान एकत्रित होकर अनिश्चितकालीन धरना प्रदर्शन करेंगे। बागली से रवि पाटीदार की रिपोर्ट।
जो बैठक आयोजित की गई तो क्या उद्देश्य से और क्या मांग, किन मांगों को लेकर यहाँ पर बैठक आयोजित?
भारतीय किसान संघ द्वारा दो हज़ार छह से लेकर आज तक नर्मदा जी को लेकर यहाँ पर बार बार आवेदन निवेदन ये बार बार हमने किया है। उस कड़ी में माँ नर्मदा नर्म, मालवा क्षेत्र में जो लिंक योजना थी फर्स्ट सेकंड दोनों में हम छूट गए हैं पूरे बागली क्षेत्र और हट लिया। उसके बाद में आज हमने जो बैठक ली है तो पूरी तरह से अभी भी हम छूटे हुए हैं और अभी भी कोई आश्वासन पूरा पर्याप्त नहीं मिल पाया है। किसान संघ की जो बैठक हुई है उसमें हमने आज अनिश्चितकालीन धरने को लेकर बैठक की गई, जिसमें मां नर्मदा को यहाँ पर लाने के लिए अभी जो हमने किया है तो तीस तारीख को लेकर जो हमने धरना का दिया तय किया है चापड़ा के अंदर, उसमें हमने सांसद महोदय जो बीच में हमारे बीच में आए थे, जो स्वर्गीय सांसद जी जो नंद कुमार सिंह चौहान, उन्होंने भी हमसे वादा किया था और मां नर्मदा की शपथ लेकर उन्होंने बोला कि मैं इस क्षेत्र को मैं पूरा हरा भरा करूंगा मां नर्मदा को लाकर, तो उनको भी हम सच्ची सच्ची श्रद्धांजलि सभी मान मानेंगे। जब मां नर्मदा यहाँ पर हमारे प्रशासन प्रशासनिक स्वीकृति दे दे तो उनकी श्रद्धांजलि सच्ची होगी वो। तो उसी को लेकर हमने आज जो धरना प्रदर्शन का यहाँ का कार्यक्रम जो बैठक में हमने तय किया है उसमें गांव-गांव जाकर टीम बनाई है, टीम के द्वारा हम प्रत्येक गांव में पहुंचेंगे और गांव में जाकर किसानों को से यहाँ पर अनिश्चितकालीन धरना देंगे जब तक हमको प्रशासनिक स्वीकृति नहीं मिलेगी। इसके बाद में हम धरना समाप्त करेंगे। इसी को लेकर आज बैठक की गई।
हेलो फ्रेंड्स, आप देख रहे हैं हमारा channel S W twenty four news. हमारे सारे वीडियो सबसे पहले देखने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और पास में लगे बेल आइकन को दबाना बिल्कुल भी ना भूलें।